देश भर में चारों तरफ दिवाली की धूम है। दिवाली की साफ सफाई तो हो चुकी होगी और अब रंगोली और घर को सजाने का काम भी पूरा हो गया है। लेकिन दिवाली सिर्फ रंगों, लाइट्स और साज सजावट के लिए ही नहीं, बल्कि कुछ और काम के लिए भी बहुत ज़्यादा मशहूर है। कई जगहों पर दिवाली के दिन जुआ खेलने का भी बड़ा रिवाज है। इस रिवाज को कई जगह पर परंपरा के तौर पर देखा जाता है। कई लोग पूरे साल नहीं खेलते, लेकिन दिवाली के दिन ज़रूर जुआ खेलते हैं, तीन पत्ती खेलते हैं। इसके पीछे एक रोचक कहानियां हैं, तो चलो आज उस कहानी को ही समझ लेते हैं। हिंदू मान्यताओं की पौराणिक कथाओं की माने तो दीपावली की रात जुआ खेलना इसलिए शुभ है क्योंकि कार्तिक मास की इस रात को भगवान शिव और मां पार्वती ने चौरस खेला था, जिसमें भगवान शिव हार गए थे। तभी से दिवाली की रात जुआ खेलने की परंपरा जुड़ गई, लेकिन इसका कहीं वर्णन नहीं है, ऐसी कथाओं में कहा जाता है। दिवाली के दिन जुआ खेलना शुभ है, लेकिन जुआ पैसा लगाकर खेला जाए तो उसको अशुभ माना जाता है। जुए की लत के चलते ही महाभारत काल में पांडव अपनी धन दौलत पत्नी सब कुछ हार गए थे। जुए की लत आदमी को बर्बाद कर देती है। दिवाली की रात को शगुन की रात भी कहा जाता है। दिवाली के दिन की रात में माँ लक्ष्मी का घर में आने के लिए आवाहन किया जाता है। लोगों का मानना है कि दिवाली की रात जुआ खेलना साल भर हार जीत का संकेत माना जाता है और इस रात जुए में जो जीतता है उसका भाग्य साल भर चमकता रहता है। मगर दिवाली के दिन जुआ खेलने से आपको इसकी लत भी लग सकती है, इसलिए अगर आप कभी जुआ नहीं खेले हैं तो आपको दिवाली के दिन भी जुआ नहीं खेलना चाहिए। जुआ खेलना है तो बिना कुछ दाव पर लगाए मनोरंजन के लिए खेल सकते हैं। अगर आप परिवार में आपस में मिलकर खेल की तरह खेलते हैं तो उसमें आपस में प्यार बढ़ता है, लेकिन पैसा लगाने से कभी आपके लिए हानिकारक हो सकता है। जुए में पैसा लगाकर खेलने से माँ लक्ष्मी भी रुष्ट हो जाती हैं और साल भर आपको परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है।